आज मैं आपको इस वीडियो में दिखाऊंगा कि हनी सकिल फूल से मधू को कैसे चूस है ये है honey cycle फूल honey cycle ये एक फूल है Japanese honey cycle कहते है जो अमेरिका में होता है और वैसे भारत में भी होता है इसको देखें इसकी पत्तियां फूल मैंने तोड़ दिया पत्तियां देखें इसकी opposite है एक दूसरे के विप्रीत तो सफेद रंगा ये फूल है चार पंकड़ी एक तरफ एक पंकड़ी एक तरफ पांच पंकड़िया है और ये देखी ये female part है इसका ये male part है ये भी male है तो यहाँ पांच male part दीख रहे है एक female part दीख रहा है और इस tube के अंदर नीचे की तरफ ओवरी लगिए जहां मैं गुमा रहा हूँ देखू इसको दीरे दीरे गुमाए और गुमाएंगे तो क्या होगा ये daily हो जाएगी नीचे से ओवरी तो जो female part आगे था वो बाहर खिच के आगे आगे निकल के देखिए तो ओवरी बाहर निकल आई और female part जैसे style कहते हैं आगे इसके stigma है पिस्टन की तरह तो वो सारा का सारा देखिए खिच के आगे धीर धीर खीचते जाएए खीचते जाएए लगातार लगातार खीचते जाएए और खीचे और खीचे तो आगे से जो इसका stigma है पिस्टिल की तरह stigma जो आगे दीख रहा है पिस्टन की तरह जो दीख रहा है वो खिच के यदि कि ड्रॉप निकल आई ये है इसका honey nectar इसको चूज सकते है अराम से बड़ा मीठा है और आगे देखिए फिर दुबारा दिखा रहा हूँ है और इसको खीच सकते है दुबारा देखिए फिर से और फिर से ऐसे पकड़िये इसको फूल को हलका सा दवाईए ट्यूब है, कॉरोला ट्यूब इसे बोलते हैं और फीमेल पार्ट को इसे घुमा कर खीचिये, धीरे धीर तो देख रहे हैं अंदर फीमेल पार्ट घुम रहा है, लेफ्ट राइट घुम रहा है तो जब ऐसे करकर दीरे धीरे खीचेंगे तो एक लंबा सा धागा जो आगे दीख रहा है, वो पीछे की तरफ निकल गया, यह देखिए आगे निकला है और यह ओबरी दीख रही है, पीछे फीमेल पार्ट दीख रहा है और आगे भी दीख रहा है, इसको आगे भी खीच सकते हैं, यह देखिए, आगे खीचिये यह जो नैक्टर होगा, मधु होगा, वो चुसके बहार रहता है, और फिर पीछे की तरफ आप मूँ लागा के इसको चूस सकते हैं, चूसेंगे तो बड़ा मीठा, बहुत ही अच्छा टेस्ट है, जरीला नहीं है बिल्कुल, लेकिन यह पौदा जैपनीज है नहीं सके लोन और वीडियो देखने के लिए आपको बहुत-बहुत धन्यवाद